दोस्तो, असाद मास की अमावाश्या इस साल 2 जुलाई को आ रही है इस अमावाश्या को हल हारेनी अमावश्या के नाम से भी जाना जाता है इस बार ये अमावस्या मंगलवार के दिन आ रही है इस दिन सूर्य ग्रहन भी लग रहा है इस दिन किये गए उपाई का लाब सिग्रेही मिल जाता है और जीवन से हर तक्लिफ दूर हो जाती है इसलिए आप असाड मास की अमावस्या के दिन यहां बताए गए उपाईों को पहला उपाई असाड मास की अमावश्या के दिन ब्राम्मनों को खाना खिलाना काफी सूप फल देता है इसलिए आप इस दिन 11 ब्राम्मनों को बोजन जरूर करवाए इसके अलावा असाड मास की अमावश्या को पित्रू की तिथी भी माना गया है और इस दिन बोजन को धू दूसरा उपाई इस दिन मंदिर के बार बैठे गरिब लोगों को खाना खिलाने से पाप एकदम समाप्त हो जाते हैं और पुन्य की प्राप्ति होती है आप इस दिन सुबस नान करके ताजा बोजन बनाए और इस बोजन का मंदिर में जाकर भोग लगाए और फिर इस खाने क को गरिब लोगों के बीच माट दे तीसरा उपाई असाड मास की अमावशय के दिन आप तालाब या नदी में जाकर आटे की गोलिया मचलियों को खिला दे ये उपाई करने से आपके जीवन की सभी परिसान्या खतम हो जाएगी चोथा उपाई इस दिन घर में घी का दिप कोन में घी का दिपक जला दे इस दिपक में आप रुई की जगा लाल रंके धागे का इस्तमाल करे और इस दिपक के अंदर काले मिर्च भी डाल दे ये उपाई करने से आपके जीवन में धन की प्राप्ति होगी पाँचवा उपाई अमावशय के दिन स्नान करने वाले पा का सकते हैं ये भी काफी सुब माना जाता है और ऐसा करने से सारे पाप से आपको निजात मिल जाती है छठा उपाई असाड मास की अमावशय के दिन आप चीटियों को सक्कर या गुड़ खिला दे इस दिन ये उपाई करने से आपकी सभी मनो कामनाई पूरी हो जाएगी औ और आपका हर कारिय सफल हो जाएगा सात्मा उपाई असाड मास अमावशय के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर वहाँ पर हनुमान जी को चोला चड़ा दे और फिर हनुमान चालेसा का पाठ करे हनुमान चालेसा का पाठ करने के बाद आप हनुमान जी की मुर्ति के सामन एक चमेली के तेल का दिपक जला दे और दिपक जला कर अपने मन में मनोकामनाई बोल दे हनुवान जी आपकी सबुए मनोकामनाई तुरंत ही पूरी कर देंगे